IEX यानी Indian Energy Exchange एक ऐसी कंपनी जो मार्केट में एक तरह से मोनोपोली रखती है। और अगर आप इसके आरओई को देखेंगे तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री में ये रहा है 39.4% का, और इससे भी बेहतर है इसका आरओसीई यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है 51.8% का। और आप जानते हैं ऐसा क्यों है? क्योंकि पावर एक्सचेंजेस में कुछ सेगमेंट हैं, जैसे एक है डैम जिसको कहते हैं डे अहेड मार्केट, इसमें IEX 99% का मार्केट शेयर रखती है। और रुकिए, एक और सेगमेंट है आरटीएम जिसको कहते हैं रियल टाइम मार्केट, और इसमें तो IEX का मार्केट शेयर 100% का है। अब देखिए, जून में IEX के साथ एक बहुत ही बड़ा हादसा हुआ और वो हुआ मार्केट कपलिंग की अनाउंसमेंट से। हालांकि मार्केट कपलिंग अभी इंप्लीमेंट नहीं हुई है, लेकिन उसके ऊपर काम शुरू हो चुका है और इसी की वजह से IEX का जो शेयर है वो एक ही दिन में 20% से भी ज्यादा क्रैश कर गया। वैसे अगर आप उन लोगों में से हैं जिन्होंने IEX में इन्वेस्टमेंट की हुई थी तो उनके लिए सितंबर का मंथ थोड़ी खुशी वाला महीना है, क्योंकि इस महीने IEX का स्टॉक लगभग 10 से 12% रिकवर तो कर चुका है। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये है कि क्या ये स्टॉक फ्रेश एंट्री के लायक है या नहीं, क्योंकि देखिए फंडामेंटली तो ये स्टॉक स्ट्रांग है, लेकिन मार्केट कपलिंग के जो कंसर्न्स हैं वो इसके ऊपर मंडरा रहे हैं। अब आप में से कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि भले ही कुछ भी हो, अभी इस स्टॉक में थोड़ी सी रैली देखने को मिली है तो हम इसमें इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, मार्केट कपलिंग जब होगी तब देख लेंगे। तो देखिए जरा रुकिए, पहले हमारी पूरी बात सुन लीजिए, ऐसा ना हो कि आधी अधूरी इंफॉर्मेशन से इसमें आपके पैसे फंस जाएं। अब देखिए एट द एंड तो आपको ही डिसीजन लेना है इन्वेस्टमेंट का, लेकिन फिर भी आप कोई जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। अब वैसे जिनको मार्केट कपलिंग के बारे में नहीं पता उनको हम थोड़ा सा समझा देते हैं कि देखिए जैसे स्टॉक में एक्सचेंजेस होते हैं एनएसई और बीएसई, जहां पे स्टॉक्स में ट्रेडिंग की जाती है, और कुछ ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं जो एनएसई और बीएसई दोनों में ही लिस्टेड होते हैं। लेकिन उसमें आपने एक चीज नोटिस की होगी कि एक ही स्टॉक के एनएसई और बीएसई में जो प्राइस है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दोनों ही जो एक्सचेंजेस हैं उनका अपना खुद का तरीका है किसी भी स्टॉक की प्राइस को डिस्कवर करने का। दोनों में ही डिमांड और सप्लाई के हिसाब से कुछ पैरामीटर्स डिसाइडेड होते हैं जिससे फिर स्टॉक की प्राइस को डिसाइड किया जाता है। और यही सेम चीज होती है पावर एक्सचेंजेस में भी, लेकिन वहां पे स्टॉक्स नहीं, वहां पे ट्रेड होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के लॉट। और बीएसई और एनएसई के जैसे ही पावर एक्सचेंजेस में IEX, PXIL और HPX ये तीन एक्सचेंजेस हैं जो खुद ही इलेक्ट्रिसिटी के लॉट की प्राइस डिस्कवरी करते हैं अपने अलग-अलग मैकेनिज्म्स के थ्रू। लेकिन अब कहानी में आता है ट्विस्ट और आता है एक गवर्नमेंट का सर्कुलर जिसमें ये कहा जाता है कि ये जो अलग-अलग एक्सचेंजेस अपने अलग-अलग तरीके से प्राइस डिस्कवरी कर रही हैं ये अब बंद हो जाएगा। और अब हो सकता है कि कोई एक्सटर्नल एंटिटी जो गवर्नमेंट की ही एंटिटी होगी वो इन सभी एक्सचेंजेस के लिए सेम प्राइस डिसाइड करेगी। मतलब ये जो गवर्नमेंट एंटिटी होगी ये सभी एक्सचेंजेस से डिमांड और सप्लाई का डेटा लेगी और फिर अपने आप से एक प्राइस डिसाइड करेगी जो सभी एक्सचेंजेस को फॉलो करना पड़ेगा। और आप जानते हैं IEX का स्टॉक ही इसमें सबसे ज्यादा 20% क्रैश क्यों हुआ? क्योंकि सिर्फ उसी का पावर एक्सचेंज सेगमेंट में 80% से भी ज्यादा का मार्केट शेयर है। और इस मार्केट कपलिंग से अगर किसी को सबसे ज्यादा नुकसान हो सकता है तो वो है IEX को, क्योंकि उसी के प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म को सबसे बेस्ट माना जाता है। और तीनों एक्सचेंजेस के कंपैरिजन में एक बार IEX जो प्राइस डिसाइड कर ले वो ही एक तरह से ऑफिशियल प्राइस बन जाती थी। तो IEX के प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म को आप इसका मोट भी कह सकते हैं और इसी वजह से IEX के पास लगभग 7500 से भी ज्यादा पार्टिसिपेंट्स थे, जो किसी भी एक्सचेंज में सबसे ज्यादा हैं। लेकिन इस मार्केट कपलिंग की वजह से अब IEX के मोट पे खतरा मंडराने लगा है। लेकिन देखिए इसमें भी एक कैच है, हो सकता है कि IEX के मार्केट शेयर में आपको डिक्लाइन देखने को मिले, लेकिन उनके रेवेन्यू में जरूरी नहीं है कि कमी आए। और ऐसा कैसे होगा वो हम आपको आगे समझाएंगे, लेकिन उससे पहले IEX के जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स हैं उनको देख लेते हैं। तो देखिए क्वार्टर वन के रिजल्ट्स में IEX का रेवेन्यू 5.7% से ईयर ऑन ईयर बढ़ के 104 करोड़ तक हो गया है और ये कोई बहुत अच्छी ग्रोथ नहीं है। लास्ट ईयर इनका जो रेवेन्यू था वो 98 करोड़ के आसपास था। इबीटा भी इनका 82 करोड़ का ही रहा है, जो लास्ट ईयर 81 करोड़ पे था, तो इस पे भी नेग्लिजिबल ग्रोथ आई है। और यहाँ तक तो फिर भी ग्रोथ हुई है, लेकिन इनका OPM 82% से गिर के 78% तक पहुंच गया है। लेकिन इसके बावजूद इनका जो नेट प्रॉफिट है वो 9.6% से बढ़ के 75.8 करोड़ तक पहुंच गया है, जो ठीक ही है। अब देखिए अगर आप में से किसी को ये कंफ्यूजन है कि IEX में जो प्रोमोटर्स होल्डिंग है वो 0% पे क्यों है, तो देखिए ये एक प्रोफेशनली मैनेज कंपनी है, इसकी वजह से इसके अभी कोई प्रोमोटर्स नहीं है। और अगर बाकी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो FIIs में ईयर ऑन ईयर 3% का डिक्लाइन देखने को मिला है, लेकिन DIIs ने फिर भी थोड़ा भरोसा दिखाया है और उनमें सिर्फ 0.5% का ही डिक्लाइन देखने को मिला है। अब अगर हम IEX के फंडामेंटल्स को देखें तो जैसा हम आपको पहले बता चुके हैं कि इसका ROE और ROCE 39% और 51% के हैं, जो काफी अच्छे नंबर्स हैं। ROA को देखें तो वो भी 18% तक का है, तो इसके प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज काफी अच्छे हैं। डेट टू इक्विटी भी इनका 0.02 है, तो मतलब ये ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। OPM इनका 82% का रहा है FY23 में, हालांकि इस जून क्वार्टर में इसमें थोड़ी सी कमी देखने को मिली है, जो हम आपको पहले बता चुके हैं। तो आने वाले क्वार्टर्स में ये देखने वाली बात होगी कि ये अपने मार्जिन को दोबारा से ट्रैक पे कैसे लाते हैं। हालांकि 78% का जो OPM का इनका नंबर है जून क्वार्टर में वो बुरा नहीं है। और अब अगर हम इसके PE को देखें तो देखिए एक तरह से जो IEX है वो मोनोपोली ही रखता है मार्केट में, और इसी वजह से मार्केट इसको प्रीमियम वैल्यूएशन देता है। और करंट PE भी इसका 40 के आसपास का है, जबकि इंडस्ट्री PE 27 का है। वैसे IEX का जो स्टॉक PE है वो अपने पिछले एक साल के मीडियन PE से तो कम ही है, जो 42.5 का है, तो उसके हिसाब से तो IEX का स्टॉक ओवर वैल्यूड नहीं लगता है। तो फंडामेंटल्स भी आपने देखा कि इसके स्ट्रांग हैं, लेकिन आपने एक चीज नोटिस की होगी कि अगर IEX के जो क्वार्टर रिजल्ट्स हैं वो अच्छे नहीं आए हैं तो फिर इसके स्टॉक प्राइस में आपको इंप्रूवमेंट देखने को क्यों मिल रही है? तो उसका रीजन है एक सर्कुलर जो IEX ने रिलीज किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि अगस्त के महीने में जो टोटल इलेक्ट्रिसिटी वॉल्यूम IEX के एक्सचेंज में ट्रेड हुआ है उसमें ईयर ऑन ईयर 21% की ग्रोथ देखने को मिली है, जो काफी अच्छा नंबर है। और इसका रीजन पता है क्या है? इस साल अगस्त महीने में 1901 से अब तक सबसे कम रेनफॉल देखने को मिली है, जिसकी वजह से हॉट वेदर कंडीशंस बढ़ी और इस वजह से इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड भी बढ़ी। और ये वैसे IEX ने ही ऑफिशियल स्टेटमेंट में कहा है। और इस न्यूज़ के बाद से ही IEX के स्टॉक में आपको रिकवरी देखने को मिल रही है और जो मार्केट कपलिंग की न्यूज़ की वजह से इसमें 20% का क्रैश आया था, उससे भी अब जो ये स्टॉक है वो 13 से 14% तो रिकवर कर चुका है। तो क्या IEX में अभी इन्वेस्टमेंट करने का मौका है? ये जानने के लिए हम अभी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस के ऊपर भी डिस्कशन कर लेते हैं सकते हैं, क्योंकि सब में तो प्राइस सेम ही है। लेकिन देखिए, ऐसा सडनली तो नहीं होगा कि IEX के जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो उसको एकदम से छोड़ के चले जाएं। ये चीजें बहुत ही ग्रेजुअली होंगी और ऊपर से जब मार्केट में कॉम्पिटिशन बढ़ेगा तो उस वजह से ये जो एक्सचेंजेस हैं इनको अपनी सर्विसेज भी बढ़ानी पड़ेंगी ताकि वो ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेंट्स को एक्वायर कर पाएं। और इसमें IEX को तो पहले से एडवांटेजेस हैं क्योंकि उसमें ऑलरेडी पार्टिसिपेंट्स सबसे ज्यादा हैं। लेकिन देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मार्केट शेयर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है कि IEX के रेवेन्यू में कमी नहीं आनी चाहिए। और ऐसा पॉसिबल कैसे होगा? तो देखिए, आने वाले टाइम में नो डाउट इलेक्ट्रिसिटी की जो डिमांड है वो बढ़ने ही वाली है। और अगर हम आपको डेटा बताएं तो देखिए, ऑनलाइन एक्सचेंजेस में टोटल इलेक्ट्रिसिटी का सिर्फ 7% का वॉल्यूम ही ट्रेड होता है। इसका कंपैरिजन अगर आप बाकी की डेवलप्ड कंट्रीज से करोगे तो वहां पे इस मार्केट की रेंज 30 से 80% तक है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इंडिया में इस मार्केट में कितनी ज्यादा ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी है। तो भले ही मार्केट शेयर में थोड़ी कमी आ जाए, लेकिन इस मार्केट में अपॉर्चुनिटीज ही इतनी ज्यादा हैं कि मार्केट शेयर में लॉस को वो कॉम्पनसेट कर सकती हैं। और इसके ऊपर CERC यानी सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन की ही रिपोर्ट है जो ये कहती है कि FY18 से FY23 तक इंडिया में जो एक्सचेंज मार्केट का सेगमेंट है वो 14% के CAGR से ग्रो हुआ है, जो काफी अच्छा नंबर है। अब देखिए, लेकिन अभी भी वही सवाल है कि क्या IEX के स्टॉक में Invest किया जा सकता है या नहीं। तो देखिए, सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि मार्केट कपलिंग का काम ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, लेकिन वो कब तक इंप्लीमेंट होगा इसके ऊपर अभी कोई भी क्लैरिटी नहीं है। लेकिन वो जब भी होगा तो उससे IEX के स्टॉक प्राइस में आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे जो हो सकता है नेगेटिव ही हो, क्योंकि जैसा हमने आपको बताया कि IEX को ही इस मार्केट कपलिंग से सबसे ज्यादा नुकसान होने वाला है। तो अगर अभी आप शॉर्ट टर्म के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट करते हो और बाद में इसका स्टॉक प्राइस गिर जाता है तो इससे आपको लॉस झेलना पड़ सकता है। हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए कंपैरेटिवली रिस्क थोड़ा कम रहेगा क्योंकि इसमें IEX के स्टॉक को रिकवरी का चांस तो मिल सकता है। लेकिन इसमें एक ऑप्शन ये भी है कि पहले मार्केट कपलिंग को पूरी तरीके से इंप्लीमेंट होने का वेट किया जाए और उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट का कोई डिसीजन लिया जाए, क्योंकि फंडामेंटली तो देखिए IEX का स्टॉक स्ट्रांग है और आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। फिर भी आपको डिसाइड करना है कि आपको अपना रिस्क लेवल क्या रखना है। हम बस आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, ये हमारी तरफ से कोई भी बाय या सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है।
एंड में डिसीजन आपको खुद से ही लेना है। और एक बात का आप ध्यान रखिए कि IEX सिर्फ पावर एक्सचेंज ही नहीं बल्कि एक गैस एक्सचेंज भी चलाता है। इन्होंने एनर्ज एक्स नाम से एक वेब प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है जिससे ऑटोमेटिक बिडिंग की जा सकती है IEX के इलेक्ट्रिसिटी सेगमेंट्स में, जिनके बारे में आप हमारे इस वीडियो में अच्छे से जान सकते हैं। तो अब आप हमको बताइए कि अगर आप IEX के स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं तो आप क्या करने वाले हैं, और फ्रेश एंट्री के ऊपर आपके क्या विचार हैं कि क्या आपको फ्रेश एंट्री ले लेनी चाहिए या फिर आपको मार्केट कपलिंग के इंप्लीमेंट होने का वेट करना चाहिए। अपने थॉट्स हमको कमेंट्स में जरूर शेयर करें और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल Wealthy Wisdom को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.